छह ऐसी राशियां मित्रों जिनको प्यार में, रिलेशनशिप में धोखा मिलता है या इनके रिलेशनशिप ज़्यादा चल नहीं पाते, ये रिसर्च बेस्ड आज हम इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। वैसे तो बारह राशि वाले हर राशि वालों के रिलेशन बनते बिगड़ते रहते हैं, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं, चाहे प्यार का रिलेशन हो, चाहे रिश्तेदारी का रिलेशन हो, चाहे शादी ही बहुत लोगों की टूट जाती है। लेकिन आज हम जिक्र कर रहे हैं दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार बाईस की हमारे अनुसंधान की रिसर्च, जिसमें कि छह राशियां ऐसी नज़र आई हैं। इतने लोगों से बात करने के बाद, कुंडली देखने के बाद छह राशियां ऐसी नज़र आई हैं जिनके रिलेशनशिप अधिकतर टूट ही जाते हैं, मतलब इनके रेशो ज़्यादा रहते हैं। उसके बारे में हम चर्चा करेंगे कि वो रिलेशनशिप क्यों टूट जाते हैं, कारण क्या होते हैं और प्यार में धोखा क्यों मिलता है, इसके बारे में भी चर्चा इस कार्यक्रम में करेंगे। और वो छह अनलकी राशियां कौन सी है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। और अगर आप फेसबुक और यूट्यूब में देख रहे हैं और इतनी रिसर्च हमारा अनुसंधान केंद्र कर रहा है और आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे, सब्सक्राइब कर लीजिए। पहली राशि के बारे में बात करें तो पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि में देखा जाए तो प्रेम में सफलता इनको बड़ी मुश्किल से ही मिल पाती है। कारण क्या होता है, इसमें कुछ बहुत सारे कारण हैं, उनमें से मैं तीन चार कारण आपको बताना चाहूँगा। पहला, फैमिली प्रेशर के चलते समय, क्योंकि मेष राशि वाले जातक और जातिका माता पिता और फैमिली वाले होते हैं। बहुत बार फैमिली वाले लड़की को लड़के को पसंद नहीं करते हैं, उस कारण से इनका जो है प्रेम आगे चल नहीं पड़ता या प्रेम विवाह हो नहीं पाता। दूसरा आ, दूसरा कारण होता है जो इनका पार्टनर होता है वो ज़्यादा एडवांस होता है, फ्यूचरिस्टिक होता है, जिस कारण से महत्व ही नहीं दे रहा है, वो तो अपने सपनों को महत्व दे रहा है, तो ऐसे में भी चीज संबंध चल नहीं पाता है। तीसरा, मेष राशि वाले जातकों और जातिकाओं के अंदर चंचलता रहती है, यानी कि बहुत लोगों को वो चंचलता पसंद आती है, कभी भी कुछ भी बोल देंगे, कभी भी कुछ भी काम कर देंगे, और कुछ लोगों को जीवन में वो चंचलता पसंद नहीं आती, इसलिए इनके जो रिलेशनशिप होते हैं वो लॉन्ग टर्म चल नहीं पाते, क्योंकि इनके अंदर चंचलता होती है। चौथा बड़ा कारण क्या होता है, इन ये बहुत जल्दी ही लोगों की बातों में आ जाते हैं, यानी कि कान के कच्चे होते हैं, नेगेटिव ज़्यादा सोचते हैं और प्रेशर में आ जाते हैं, इसलिए इनका पार्टनर इनको मनाने में या इनका मूड ठीक करने में उनका टाइम वेस्ट ज़्यादा होता है, जिस कारण से भी इनके रिलेशन टिक नहीं पाते। तो कुल मिला के जो मेष राशि वाले होते हैं इनको प्यार में धोखा या रिलेशनशिप इनके टूट जाते हैं। दूसरी जो बड़ी राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि को भी प्रेम में सफलता में कठिनाई आती है, रिलेशन मेंटेन करने में इनको कठिनाई आती है। कारण क्या होते हैं, पहला चीज़ जो आपका आपने जो पार्टनर चुना है या तो उसकी ज़बरदस्त तरक्की हो जाती है और वो आपको छोड़ देता है, ऐसा कुछ योग बनता है। साथ ही साथ देखा जाए जो आपका पार्टनर होता है या आप हैं कर्क राशि वाले, तो ज़्यादा महत्व भौतिक सुखों पे देते हैं, यानी कि लग्जरी जीवन के अंदर होनी चाहिए, अच्छी पद पोजीशन होनी चाहिए, अच्छा धन होना चाहिए, और जो पार्टनर के मन की बात है, पार्टनर के साथ समय बिताने की बात है, उसको ज़्यादा महत्व नहीं देते हैं। और जितना लंबा रिलेशन होता है उतना ज़्यादा मान के चलिए कि आप उतना ज़्यादा उसको नेगलेक्ट करेंगे, जिस कारणवश से रिलेशन खराब हो जाते हैं, टूट जाते हैं, याद रखिएगा। साथ ही साथ देखा जाए तीसरा कारण होता है कि रिलेशन में प्रेम से ज़्यादा पैसे को महत्व देना। पैसा ज़रूरी है लेकिन प्यार भी ज़रूरी है जीवन के अंदर, ये चीज़ कर्क राशि वाले समझ नहीं पाते, जिस कारण से इनके रिलेशन या इनका पार्टनर इनसे दूर चला जाता है। तीसरी राशि देखी जाए तो वो कन्या राशि है। कन्या राशि का देखा जाए तो ये फ्यूचरिस्टिक होते हैं, करियरिस्टिक होते हैं जातक और जातिकाएं। ये करियर को ज़्यादा महत्व देते हैं, अपने जीवन की प्रतिभा को ज़्यादा महत्व रख देते हैं, क्योंकि पढ़े लिखे जातक होते हैं, अच्छे कोर्स इन्होंने किए हुए होते हैं। तो पहला इनका फोकस प्रेम से ज़्यादा पद प्रतिष्ठा मान सम्मान पे होता है। इसलिए क्या होता है कि पार्टनर से देखा जाए को ये ज़्यादा समय नहीं दे पाते, इसलिए इनके लॉन्ग टर्म रिलेशन चल नहीं पाते, क्योंकि ये पद प्रतिष्ठा इनको ज़्यादा मिल जाती है, अपने काम में मास्टर ज़्यादा हो जाते हैं, उसी में घिरे हुए रहते हैं, परिवार और पार्टनर को ज़्यादा समय दे नहीं पाते। साथ ही साथ देखा जाए तो दूसरा जो कारण होता है कि पार्टनर के साथ में आपका बुरा व्यवहार। वैसे तो आप बुरा व्यवहार किसी के साथ नहीं करते हैं कन्या राशि वाले, लेकिन जो आपका पार्टनर होता है उसके साथ में आप बड़ा बुरा व्यवहार करते हैं। बहुत बार उनको ऐसी ऐसी बातें बोलते हैं जिस वजह से उनको बुरा लग जाता है, जिस वजह से वो रिलेशन ज़्यादा टिक नहीं पाता है। इसलिए आपको अपनी वाणी पे, अपनी सोच पे और ख़ासकर अपने पार्टनर, अपनी पत्नी को बात कह रहे हैं तो थोड़ा सोच समझ के बोलना पड़ेगा, नहीं तो रिलेशन एंड की कगार पे भी आ सकता है, ये रिसर्च बोलती है। साथ ही साथ देखा जाए हर चीज़ को लेके कन्या राशि वाले प्रॉफिट एंड लॉस देखते हैं, यानी कि कहीं पर जाते हैं, कहीं घूमते हैं तो वहाँ इतना खर्चा आ जाएगा, वहाँ मेरा इतना काम का लॉस हो जाएगा, यानी प्रॉफिट एंड लॉस जहाँ पर रिलेशनशिप से ज़्यादा देखा जाता है तो वो रिलेशन टिकेगा कैसे, आप बताइएगा। तो इसलिए कन्या राशि वाले प्रेम और रिलेशनशिप में ज़्यादा असफल रहते हैं। चौथी राशि के बारे में बात करूंगा और आप हैरान हो जाओगे उस राशि को देख के, वो है तुला राशि। तुला राशि के अंदर देखा जाए तो क्या होता है कि इनके भी प्रेम असफल रहते हैं, रिलेशनशिप बहुत अच्छे नहीं टिक पाते। कारण क्या होता है, कान का कच्चा होना, यानी कि कोई भी तुला राशि वाले जातकों जातिकाओं को पार्टनर के प्रति भड़का सकता है झूठी मूठी बात कह के, ये उसको क्लेरिफाई नहीं करते, ये मन पे दिल पे लगा लेते हैं और अपने पार्टनर के प्रति नेगेटिव सोच लेते हैं। यानी पार्टनर के खिलाफ अगर इनको भड़काना हो तो भड़काया जा सकता है, कान के बड़े कच्चे होते हैं तुला राशि वाले। साथ ही साथ देखा जाए इनको दूसरों में खूबी नजर आती है और पार्टनर में बहुत ज़्यादा कमियां नजर आती है। ये जिस कारण से क्या होता है, ये पार्टनर में बहुत ज़्यादा कमियां निकालते हैं, पार्टनर से जल्दी बोर हो पाते हैं और पार्टनर से के बारे में नेगेटिव सोचने लग जाते हैं, जिस कारण से बहुत बार पार्टनर इनसे दूर हो जाता है, वैचारिक मतभेदता दो ढाई साल के रिलेशन में आ जाती है। तीसरा अगर देखा जाए तो वो ये होती है कि कई जगह पे देखा जाता है कि आपका पार्टनर ही आपको डीमोटिवेट कर रहा है। बहुत बार पार्टनर की भी गलती होती है, जिस कारण से भी रिलेशन टिक नहीं पाता है। पांचवी जो राशि होती है वो है धनु राशि, जिनके रिलेशन के लिए बहुत अच्छी राशि नहीं कही जाती। वो उनका कारण क्या है, हमेशा धनु राशि वालों के जो रिलेशन नहीं टिकते उसके मेन कारण क्या है, धनु राशि वालों ध्यान से सुन लो। पहला चीज, हमेशा अपनी बात को आप पार्टनर से मनवाते हैं। बहुत बार आप गलत बातें भी मनवा लेते हैं पार्टनर से और पार्टनर आपके प्यार में मान भी जाता है, लेकिन बार बार नहीं मानेगा, याद रखिएगा। जिस वजह से बार बार डोमिनेट करने के कारण पार्टनर पार्टनर या रिलेशनशिप चल नहीं पाता है, अक्सर ये देखा गया है। साथ ही साथ आप लोग अपनी ही शर्तों पे काम करते हैं, यानी कि आप कहीं भी जाएंगे पार्टनर के साथ में तो अपनी ही बात मनाएंगे, अपनी ही शर्तों के अनुसार चीज़ें करेंगे। बहुत बार आप जब एंजॉयमेंट के लिए या पार्टनर के साथ में घूमने जाते हैं, वहाँ भी वाद विवाद धनु राशि वालों का हो जाता है, क्योंकि अपनी शर्तों में काम करते हैं। यानी कि कुल मिला के देखा जाए वो जो टूर होता है वो बिल्कुल मूड खराब वाला टूर हो जाता है। तो इसलिए क्या हो जाता है, आपके रिलेशनशिप बहुत अच्छे नहीं टिक पाते हैं। साथ ही साथ देखा जाए तो सबसे तीसरा जो ड्रॉबैक पॉइंट है धनु राशि का, इनका रूड नेचर होता है, यानी सख्त नेचर होता है। सख्त नेचर के कारण, ज़्यादा कंट्रोल करने के कारण अक्सर पार्टनर इनसे अपनी पर्सनल बात बोलने से डरता है, जिस वजह से दूरियां हो जाती है और दूरियां होने के बाद रिलेशन कामयाब नहीं रह पाते। छठी राशि के बारे में बात करें, जिनके रिलेशनशिप भी कमज़ोर रहते हैं, टूट जाते हैं, शादियां भी टूट जाती हैं, वो छठी राशि रिसर्च में आई है मकर राशि। मकर राशि का देखा जाए तो इनमें अलग सी दिक्कतें आती है। पहला चीज़, मकर राशि के जो पार्टनर होते हैं वो ज़्यादा तेज होते हैं, ज़्यादा तेज तर्रार होते हैं, जिस कारण से क्या होता है आपको वो डोमिनेट करने लग जाते हैं और आपकी बात नहीं सुनते, आपसे अपनी बात मनवाने लग जाते हैं, आपके अंदर कमियां निकालने लग जाते हैं, जिस कारण से बहुत बार रिलेशनशिप टिक नहीं पाते। साथ ही साथ देखा जाए तो आपकी कमजोरी का फ़ायदा आपका पार्टनर उठाने लग जाता है।
आपको आपकी बहन, आपकी माँ, आपके पिता के खिलाफ भड़काने लग जाता है या मुझे अलग रहना है, ये कुछ अजीबो गरीब शर्तें रख देता है आपका पार्टनर, जिस कारण से क्या हो जाता है, ये रिलेशन या प्रेम टिक नहीं पाता। साथ ही साथ देखा जाए बहुत बार क्या होता है मकर राशि के रिलेशन ना टिकने के कारण कि प्रेम ज़्यादा इतना ज़्यादा नहीं होता जितना वासना होती है आपके रिलेशनशिप में। तो उस, उस कारण से भी जहाँ वासना होगी, जहाँ प्रेम ही नहीं होगा तो वो रिलेशनशिप टेम्परेरी ही होगा। या फिर कहीं ना कहीं पार्टनर से लालच, यानी कि पार्टनर आपका कामयाब होता है। बहुत लोगों के पार्टनर क्या होते हैं, मकर राशि वालों के बड़े स्टैब्लिश होते हैं, तो आपका ये लालच होता है रिलेशन बनाने का कि ये टीचर है, आगे चल के हमारी फाइनेंशियली अच्छी हो जाएगी, अब मेरा पार्टनर बहुत प्रोफेशनल है, हमारी चीज़ें अच्छी हो जाएंगी जीवन के अंदर, ये भी अच्छा धन कमा रहा है, मैं भी अच्छा धन कमा रहा हूँ, जीवन अच्छा चलेगा। लेकिन होता इसके उलट है, पार्टनर आपको छोड़ के चला जाता है और पार्टनर से आपके रिलेशन टिक नहीं पाते, क्योंकि जो अच्छा कमा रहा है वो आपकी बात क्यों सुनेगा। तो बहुत बार ऐसी चीज़ें आती है कि फैमिली प्रेशर होने के कारण पार्टनर आपके साथ नहीं रह पाता, या आपको उनके साथ रहना है तो या तो उनकी शर्तों पे चलना पड़ेगा या फिर रिलेशन ब्रेक होगा। तो ये कहीं ना कहीं ये जो छह राशियां हैं 2017 के 2022 तक जो हमारे अनुसंधान में इतनी सारी कॉल हैं और आप लोगों से मैं बात करता हूं टेलीफोनिक, उससे रिसर्च में सामने आई कि ये छह राशियों के जीवन में रिलेशनशिप, प्रेम में धोखा मिलने की संभावनाएं ज़्यादा होती है। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।